नमस्कार, आप देख रहे हैं rabg live और मैं हूं आपके साथ nupursharma। सुप्रीम कोर्ट ने owaisi के पक्ष में सुनाया बड़ा फैसला, जिससे विरोधियों की निकली अकड़। जी हां, देश में मोदी राज आने के बाद ये आरोप अक्सर ही लगते रहते हैं कि देश में न्यायपालिका भी भगवा रंग में रंग गया है, लेकिन कोर्ट ने कई ऐसे फैसले सुनाए हैं जो यह बताने के लिए काफी है कि देश में कानून और न्याय अभी भी जिंदा है और कोर्ट का फैसला टीका और टोपी देखकर नहीं बदलता है। इसी का एक उदाहरण है सुप्रीम कोर्ट का owaisi के लिए लिया गया फैसला। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने aimim सुप्रीमो असदुद्दीन owaisi पर गोली चलाने के दो आरोपियों को जमानत देने के इलाहाबाद कोर्ट के आदेश को निरस्त कर दिया है। शीर्ष अदालत ने सुनवाई करते हुए इसे वापस हाई कोर्ट को भेज दिया है। कोर्ट ने कहा कि फैसले में जमानत देने की वजह साफ नहीं है, इसलिए नए सिरे से सुनवाई कर चार हफ्ते में फैसला लें। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में आरोपी को सात दिन के भीतर जेल अथॉरिटी के सामने सरेंडर करने को कहा है। सुप्रीम कोर्ट ने साफ कहा कि इलाहाबाद हाई कोर्ट सबूतों को ध्यान में रखते हुए आरोपी की जमानत याचिका पर नए सिरे से फैसला करे। दरअसल यूपी विधानसभा चुनाव के दौरान तीन फरवरी को हापुड़ के एक टोल प्लाजा पर owaisi की कार पर गोली चलाई गई थी। आरोप है कि दोनों आरोपियों शुभम और सचिन ने owaisi और उनके काफिले पर गोलियां चलाई थी। वहीं हमले का सीसीटीवी फुटेज भी सामने आया था, जिसमें दोनों आरोपी owaisi की गाड़ी पर हमला करते नजर आ रहे थे। हमला करने वाले दोनों आरोपियों में से एक को मौके पर ही गिरफ्तार कर लिया गया था, जबकि दूसरे आरोपी ने बाद में सरेंडर किया था। इस हमले में owaisi बाल-बाल बच गए थे। पुलिस ने इस मामले में तीन सौ सात का मामला दर्ज किया था और अदालत में चार्जशीट दाखिल की थी, लेकिन इलाहाबाद हाई कोर्ट ने बारह जुलाई को दोनों आरोपियों को सशर्त जमानत दे दी थी, जिसके बाद owaisi ने सितंबर में आरोपियों की जमानत रद्द कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था। उन्होंने हमले के मुख्य आरोपी सचिन शर्मा और उसके साथी शुभम गुर्जर की जमानत रद्द कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी, जिस पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से owaisi के पक्ष में फैसला आया। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर owaisi ने प्रसन्नता जाहिर की है। अब देखना यह है कि सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद इलाहाबाद हाई कोर्ट मामले में क्या एक्शन लेती है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मैं nupursharma आपसे लेती हूँ विदा। फिर मुलाकात होगी एक नए रिपोर्ट के साथ। और अगर आप हमारे चैनल rabg live पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि ऐसी तमाम खबरें आप तक सबसे आसानी से पहुंच सके। धन्यवाद।